नमस्कार जी, मैं मंजू किसी भाई बहन की फरमाइश थी कि अपना PetuniaTower दिखाएँ। तो आ, मैं जो डाइंथस का इस बारी बनाना चाहती थी तो ये तो आप जानते हैं कि मैंने कई तरह के जो ये टावर बना के आ, सिखाए हैं दिखाए हैं। ये जो लोहे से भी बनाया था ये भी मैंने दो तीन वीडियो बनाए थे स्टेप बाय स्टेप सिखाया था किस तरह से ये नेट बुना था लोहे का और किस तरह से ये वाला नेट लगाया था और अंदर पाइप ये सब मैंने शेयर किए हुए हैं। तो ये तो नहीं बताऊंगी पर मैंने ये प्लांट्स लगाना भी सिखाए थे। बड़ा सुंदर बालसम का भी ए, मैंने टावर बनाना बताया था आपको और मोस रोज़ पे भी मैंने सिखाया था। तो सेम ऐसे ही मैंने ये पिटूनिया के तो मैं पिटूनिया के प्लांट्स तो नहीं इस बारी लगाना चाहती थी मैं जो इस पर लगाना चाहती थी स्वीट विलियम के मैंने खूब सारी पौध तैयार कर रखी हुई थी तो इस बारे मैं वो लगाना चाहती थी। बट पिटूनिया मेरे हर गमले में इतने ढेर सारे तैयार हो गए हैं, मैं आपको बताती हूँ। तो मुझे उनको निकाल के फेंकने का मन भी नहीं कर रहा तो इसलिए फिर मैंने ये वाला टावर बना लिया। ये देख रहे हैं टोकरी, इसमें मैंने कुछ और प्लांट्स लगाए थे तो ये देखिए पूरे ढेर सारे ये पिटूनिया पिटूनिया उगाए हैं। तो ऐसे लगता कि जैसे मैंने पिटूनिया के सीड डाल रखे हों। तो इस तरह से हर गमले में मेरे जो सीड जैसे पूरा साल भर बना रहता है पिटूनिया तो गिरते रहते हैं तो ढेरों सारे प्लांट्स निकला हैं। तो फिर मैंने सोचा चलो ये PetuniaTower ही बना लेते हैं। तो ये वाला मौसम जो है इसको बनाने के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो क्योंकि इस टाइम बादल हो रहे हैं और इसमें जो टावर में जगह बहुत कम, मिट्टी बहुत ही कम है तो इसे लगाने के बाद जो इसे छाया की ज़रूरत होती है। तो छत पे मैंने दीवार के से पास ही रखा है जहाँ पे दो तीन घंटे की धूप आती है और प्लांट्स के आसपास। और अगर धूप जब आती है तो मैं इसको पूरा ऐसे बोरी ऊपर दे देती हूँ, बोरी इसके ऊपर और इसको बोरी के अंदर कर देती हूँ और ताकि खुली बोरी देती हूँ और ताकि इसमें हवा वगैरह भी आती रहे और मिट्टी इसकी गिल्ली रखती हूँ। तो ये देखिए अभी भी गिल्ला है, ये सुबह किया था मैंने, बोरी दे दी थी तो अभी मैंने हटा दिया। हालांकि बादल हैं फिर भी बीच बीच में थोड़ी धूप आ रही थी और अभी तो ऐसे लग रहा है जैसे बारिश आने वाली होती है। तो इस तरह से ये मैंने ये लगा दिए हैं पौधे इसके, ये देखा। तो इसमें जो मोस रोज़ लगा था गर्मियों में मेरे, आपने देखा होगा, तो वो उसको मैंने सूखने दिया था और एक औजार जो बड़े ही आ, काम का है। तो मैं जो बात कर रही हूँ इसकी कर रही हूँ। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से जैसे रूट वगैरह जो पुराने लगे हों पौधे तो उनकी ये निकालने के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो इसी का मैंने इस्तेमाल किया है।
तो जब आप कोई भी टावर बनाते हैं, किसी भी चीज़ का बनाते हैं तो उसे केयर की थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि प्लांट्स को बहुत ही कम खुराक मिल रही है। तो इसलिए अगर कम मिट्टी है, आपका टावर आपने छोटे साइज़ का ऐसे बनाया है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मिट्टी वाला नहीं बनाया है तो फिर ऐसे प्लांट्स लगाएँ जो कम मिट्टी में हो जाते हैं और जिनकी केयर ख़ास नहीं करनी पड़ती हो। तो पानी इन्हें खूब देना पड़ता है, क्योंकि थोड़ी मिट्टी है और जब धूप भी चाहिए होती है पिटूनिया को तो खिलने के लिए अच्छी धूप भी चाहिए होती है। और जब ये अच्छे से अब मेरे ये चलने लगेंगे तो फिर मैं बोरी जो है पूरे तरीके से इसकी हटा दूँगी और पानी जब यहाँ पे आपने देना है तो स्प्रे बोतल से देना है अच्छे से। और वैसे मैं पाइप में डालती हूँ तो ये नीचे मिट्टी में चला जाता है, हो जाता है, फिर भी कोई कोई पौधे जो है इसके रह जाते हैं। तो इस तरह से ये मेरा टावर पूरे चारों तरफ़ मैंने ये पिटूनिया ही पिटूनिया लगा रखा है। और अभी आप अगर लगाना चाहते हैं तो अभी आप लगा दीजिए। और मौसम बहुत बढ़िया है और बादल बने हुए हैं, इसलिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। दीवार के पास रख दीजिए और फिर बोरी वगैरह से भी ढकने की ज़रूरत नहीं है। अगर लगातार आपके जो मौसम अच्छा बना रहता है, बादल बने रहते हैं, तो बस यही इसकी केयर है। बाकी लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह फिर कैसे देने हैं वो, ऐसे तो आप खाद डाल नहीं सकते हैं, इसमें ऊपर जगह नहीं है कहाँ देनी है, तो लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के जैसे होममेड घर के बनाते हैं ना आप, कई किचन वेस्ट मटेरियल का हो जाता है, कई चीज़ों के बनाते हैं, तो वो आप फिर इसमें दे सकते हैं। तो खूब अच्छे से ये चलता है। तो ये मेरी किसी बहन की फरमाइश थी। तो अभी ये देखो थोड़े थोड़े जो इनके पुराने पत्ते हैं तो ये ऐसे लुढ़क रहे हैं थोड़े, तो न्यू वाले ऐसे खड़े हो गए हैं, तो इसका मतलब ये चलने लगे हैं। तो कोई अद्धे पौधा ये भी हो सकता है कि हमारा मर भी सकता है, पर फिलहाल तो मेरे ये सारे अच्छे से चल रहे हैं। जब पूरी अच्छे तरह से चलने लगेंगे, अगर कोई ख़राब भी होगा तो इसमें फिर आप कोई और भी लगा सकते हैं। तो लगाना जैसे मैंने मोस रोज़ सिखाया ही वैसे ही करना है। तो यही सब इसकी केयर है। शाम हो चुकी है और पर्सलेन ये देखिए अभी भी मेरे ये खिल रहे हैं। तो इनका ये होता है कि जब ठंडा मौसम होता है तो ये शाम तक जो है खिलते रहते हैं। और इसी तरह से दिसंबर महीने में ये मोस रोज़ भी ये देखिए खिल रहा है मेरे। तो आप PetuniaTower ही नहीं, आप कोई भी बना सकते हैं। तो मैंने तो कई तरह के अलग अलग तरह के जो मेरे पौध बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा तो खैर मैं सारी पौध बहुत ज़्यादा लगाती हूँ, खूब सारी लगाती हूँ, तो कुछ भी आप लगा सकते हैं।
तो आप वो टावर बनाना चाहते हैं, आज चाहे तो आप हाइब्रिड वाला गेंदा वो भी लगा सकते हैं। जो छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं ना तो उनका भी बड़ा अच्छा लगेगा। पर कोशिश ये करें कि जिनके फूल लंबे टाइम तक बने रहते हैं तो वो उस चीज़ का अगर टावर बनाया जाए तो बहुत बढ़िया लगता है। और पिटूनिया तो ऐसा है कि बहुत लंबे टाइम तक खिलने वाला प्लांट है। सबसे बढ़िया तो मुझे पिटूनिया ही लगता है। वैसे एक आइडिया मैं और भी देती हूँ, ये रंग बिरंगे पत्तों वाला क्रोटोन भी लगा सकते हैं और इसे धूप की भी ज़रूरत नहीं होती है। छाया वाली जगह में रखें और मिट्टी को फिर आपको मॉइस्ट ही रखना पड़ेगा। हाँ सॉरी, बाय मिस्टेक मैं क्रोटोन कह रही, ये कोलियस का प्लांट, ये रंग बिरंगी पत्तियों वाले अगर अलग अलग हैं आप आपके पास तो वो उसका आप कोलियस की जो है ये टावर बना सकते हैं। कोलियस भी जो है बहुत कम थोड़ी सी मिट्टी में अच्छे से चल पड़ता है।